हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। आज हम लोग charakasamhita के kalpasthanam से जीमूतक कल्प अध्याय पढ़ेंगे। इसमें हम लोग जीमूतक फल के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जीमूतक के बारे में देखते हैं, ठीक है। जीमूतक कल्पम, इस chapter में जीमूतक कल्प के बारे में दिया गया है। इसमें जीमूतक के योग, जीमूतक की मात्रा, जीमूतक से जो अन्य कल्पनाएं होती हैं उनके योग जो होते हैं, इन सब के बारे में बताया गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। video को पूरा देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो सबसे पहले आता है कि जीमूतक के योग कितने होते हैं। तो जीमूतक के जो हैं 39 योग, उनतालीस योग बताए गए हैं। मदन फल के बाद अल्प उपद्रव, मतलब कि यह जो है मदन फल जो है वमन के लिए सबसे कम उपद्रव करता है, और फिर मदन फल के बाद यह सबसे कम उपद्रव करता है, मतलब कि जो सेकंड मिनिमम उपद्रव है वो करता है। इसके जो पर्याय हैं वह हैं गरागरी, वेणी और देवताड़क। तो गरागरी, वेणी, देवताड़क, इसका जो निमोनिक है वो है देवगर। देवताड़क हो गया, व से हो गया वेणी और गर से गरागरी। इसका जो वामक पार्ट है जो यूज़ किया जाता है वह है फल और फूल। इसके फल और फूल को यूज़ किया जाता है। जीमूतक के जो पांच योग हैं वो ये हैं कि उत्तम गुणों से युक्त और औषध ग्रहण करने योग्य भूमि से उत्पन्न एवं विधि पूर्वक संग्रह किए गए जीमूतक से क्या क्या बना सकते हैं हम लोग, क्या क्या योग बनते हैं। पांच, जीमूतक पुष्प सिद्ध क्षीर, जीमूतक सिद्ध पेया, जीमूतक के रोमेश फल से सिद्ध क्षीर की मलाई, जीमूतक के रोमहीन फल, रोमहीन फल से सिद्ध क्षीर से प्रयुक्त दही मलाई, जीमूतक फल से हरित या पांडु वर्ण का हो जाने पर, जीमूतक फल हरित या पांडु वर्ण का हो जाने पर क्षीर का खट्टा दही। ये इसके पांच योग हैं। ये हम लोग ने नोटिस किया हो, आपने देखा होगा कि ये जो है हम लोग मदन फल पढ़ चुके हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया होगा आपको। तो उसमें भी ये पांच योग दिए हुए हैं। तो ये पांच योग जो हैं ये लगभग लगभग सेम ही हैं जीमूत मदन फल के। फिर इसके बाद देखते हैं <clears throat> जीमूतक की मात्रा। तो पके हुए फल जो सूख गए हैं, पके हुए फल को सुखाकर उसका कपड़ छन चूर्ण बनाकर शुक्ति मतलब कि आधा पल और दूध, शुक्ति आधा पल लेंगे और दूध उसको वात पित्तजन्य रोग से पीड़ित रोगी में पिलाएंगे। मतलब कि इन सब इंग्रेडिएंट्स को मिला करके वात पित्तजन्य रोग पीड़ित रोगों में पिलाएंगे, रोगी को पिलाएंगे। जीमूतक का सुरामंड प्रयोग देखते हैं। तो जीमूतक का सुरामंड प्रयोग में।
कि jimutak के, jimutak लेंगे और उसको सुरामंड में भिगो देंगे, ठीक है। jimutak के फल हम लोग लेंगे एक या दो, jimutak की एक या दो मात्रा लेंगे, एक या दो फल लेंगे, उसको सुरामंड मतलब कि सोलह तोले रात में भिगो देंगे। उसके बाद प्रातः हाथ से मसल कर छान लें और पिलाएं। तो ये जो है ये टोटल ये जो है ये डिस्क्रिप्शन हिम कल्पना की तरह दिया हुआ है, हिम कल्पना है ये। तो इसको हिम कल्पना में हिम कल्पना की तरह यूज़ करेंगे, हिम कल्पना की तरह बनाएंगे। हिम कल्पना की तरह क्या, हिम कल्पना ही है ये। और उसके बाद कौन से रोग में दे सकते हैं, कफजन्य आरोचन, कास, पांडु और यक्ष्मा, ठीक है, इन रोगों में प्रयोग करेंगे। jimutak प्रयोग के विधि साधन, इसमें क्या है कि jimutak के पके फल दो भाग लेंगे, उसको कूट कर गुड़ू गुड़ुची, मुलेठी, रक्त कचनार, श्वेत कचनार, कदम, जलबेल, शतपुष्पी, मदार, अपामार्ग, नीम, इंद्रद्रव, कुरैया की छाल, इन सबको लेंगे सोलह गुना, ठीक है। इन सब में किसी एक में, इन सब में से किसी एक के, ठीक है, सोलह गुना लेंगे, दो भाग jimutak के फल लेंगे, उसको कूटेंगे, उसके सोलह गुना इन इन इंग्रेडिएंट्स में से किसी एक को लेंगे, फिर उसके इनका द्रव्य बनाएंगे और उसमें इनके द्रव्य में एक रात भिगो कर इन फलों को प्रातः से मसल कर छान कर रोगी की विधि अनुसार पीने को दें। छान कर मतलब इक्कीस टाइम। तो ये देखेंगे ये क्वाथ कल्पना है, मतलब कि हमने अपना मेन इंग्रेडिएंट लिया, इसको कूटा, इन इंग्रेडिएंट्स में से किसी एक में जो सोलह गुना की मात्रा में इसके द्रव द्रव्य के क्वाथ बनाए इनका, और फिर उसमें एक रात इंग्रेडिएंट को, इस वाले इंग्रेडिएंट को रख दिया, फिर प्रातः हाथ से मसल कर इक्कीस बार छा छान कर रोगी को पीने के दिया, ठीक है। इसका जो सेकंड कल्पना है, जो दूसरा है, वो आरकवादी आदि सात द्रव्य के अलग अलग क्वाथ में सेम विधि से पित्त और कफ ज्वर रोगी को पीड़ित को दें, ठीक। मात्रा क्या होगी इसकी, एक अंजुली होगी। तो ये अर्गवद आदि सात द्रव्य कौन से हैं वो देख लेते हैं। तो ये है अमलतास, कुरैया, स्वादुकंटक, पाठा, पाटला, गुंजा और मुरवा। तो ये सात द्रव्य हैं। फिर देखते हैं jimutak फल के आठ मात्रा योग हैं, जिनकी मात्रा एक कोल से आधा कर्ष तक होती है, ठीक है। jimutak का ज्वर में प्रयोग, jimutak का ज्वर में प्रयोग कैसे करते हैं, jimutak के फल लेंगे एक या दो, उसका चूर्ण बना लेंगे, फिर जीवक, ऋषभक, ईख, शतावर किसी एक के रस में मिलाकर रोगी को पिलाएंगे, ठीक है। रोग पित्त कफ ज्वर और वात पित्त ज्वर में इसको पिला सकते हैं। jimutak साधित क्षीर घृत प्रयोग कैसे करेंगे, <clears throat> jimutak साधित क्षीर और घृत प्रयोग, jimutak का क्वाथ या कल्क, jimutak का क्वाथ या कल्क लेंगे और उसको दूध में पकाकर दूध से घृत निकालकर मदन फलादि द्रव्य के क्वाथ में मिलाएंगे और फिर उसको विधि पूर्वक पकाकर सेवन करेंगे। उत्तम रूप से वमन होता है, मतलब कि इसमें जो वमन होता है वो अच्छे प्रकार से होता है।
फिर इसके बाद जीमूतक के 39 योग हैं, जीमूतक के उनतालीस योग के बारे में देखते हैं। तो इन उनतालीस योग को याद करने का <clears throat> जो निमोनिक है वो ये है कि उनतालीस गुच्छे सुई गुब्बारे के आसन लेकर माँ जीजा गए। तो उनतालीस गुच्छे सुई गुब्बारे के आसाम लेकर माँ जीजा गए, तो उनतालीस तो थर्टी नाइन योग हो गए। गुच्छे से दुच्छे हो गया, दुच्छे, तो दुच्छे से दूध, दूध के छः योग हो गए। सुए, तो सुई से सुरामंड के एक योग हो गया, हम लोग देख ही चुके हैं। गुब्बारे गु, गुड़ से <clears throat> गुब्बारे से गुड़ हो गया, तो <clears throat> गुड़ुची आदि के क्वाथ से बारह, बारह योग हो गए। आसाम, आसाम से आसा, आरगवध आदि के क्वाथ से सात योग हो गए। माँ और आ, तो मात्रा योग हो गया, मात्रा योग के आठ योग हो गए। जीजा, तो जीजा से जीवक हो गया, इसके चार योग हो गए। गै से घ्र, ग से गए, ग से घृत, तो उसका एक योग हो गया। टोटल ये थर्टी नाइन योग हो गए। तो ये इसके थर्टी नाइन योग थे। तो ये थी वीडियो, और अगर आप लोग को पसंद आई हो, आप लोग को समझ में आया हो, तो please like the video and subscribe the channel. और किसी प्रकार की क्वेरी हो, कोई कन्फ्यूजन हो, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और प्लीज़ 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 चैनल को सपोर्ट करें। Thank you so much.